आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari भारत में। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं जो student air force XY group की तैयारी कर रहे हैं, जिन स्टूडेंट ने AirForce XY group का आज का पेपर दिया है, या फिर जो student airforce XY group का पेपर देने जा रहे हैं आने आगे आने वाली शिफ्टों के अंदर डेट्स में, तो 13 जुलाई, 14 जुलाई, 15 जुलाई को जिनका पेपर है, तो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बता दें आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बात करने वाला हूं ऑल शिफ्ट के जो क्वेश्चंस हैं। तो मैंने फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चंस कौन-कौन से आए थे, सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चंस और थर्ड शिफ्ट के क्वेश्चंस, ये सभी क्वेश्चंस मैंने आपके लिए पहले से ही चैनल पर डाल दिए हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं ऑल शिफ्ट के क्वेश्चंस, जिसमें मुझे मैथ के, जीके, इंग्लिश और फिजिक्स के क्वेश्चंस मिल गए हैं जो कि स्टूडेंट्स ने व्हाट्सएप के थ्रू भेजे थे। दोस्तों आप सभी को बता दूं, अगर आप एयरफोर्स की तैयारी कर रहे हैं, एसएसआर नेवी की तैयारी कर रहे हैं, इंडियन नेशनल डिफेंस अकेडमी या फिर कोस्ट गार्ड की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना यार बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर डिफेंस से रिलेटेड सारी की सारी अपडेट, क्लास, पीडीएफ सब कुछ फ्री में प्रोवाइड करवाया जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आपको लगता है कि सर ये वाला सवाल नहीं आया था, ये वाला आया था, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, आपके जो क्वेश्चंस हैं उनको नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस किया जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। चलिए दोस्तों, तो सबसे पहले देखते हैं कि पहला प्रश्न क्या पूछा गया है। Air force XY group exam है और ये 12 जुलाई का पेपर है और फर्स्ट, सेकंड और थर्ड शिफ्ट, तीनों शिफ्ट के क्वेश्चन इसमें लिया गया है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, मैकमोहन रेखा किन दो देशों को जोड़ती है? देखिए आज की एक शिफ्ट में अगर मैकमोहन रेखा पूछ रहा है तो कल आपसे रेड क्लिफ रेखा को भी पूछेगा। तो मैकमोहन रेखा जो होती है वो भारत और चीन को जोड़ती है। अब आपसे पूछ सकता है रेड क्लिफ रेखा किसको जोड़ती है, तो रेड क्लिफ रेखा जोड़ती है भारत और पाकिस्तान को। किसको जोड़ती है? भारत और आ, पाकिस्तान को जोड़ती है रेड क्लिफ रेखा। तो ये क्वेश्चंस आपको नेक्स्ट शिफ्ट में देखने को मिल सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, एडवर्स का नाउन पूछा गया है। एडवर्स का नाउन क्या होगा? तो इसका जो नाउन होगा वो होगा एडवर्जन। क्या होगा? एडवर्जन। एडवर्स का मतलब क्या होता है? एक तरीके से प्रतिकूल होता है, विषम स्थितियों में इस तरीके से यूज करते हैं। और इसका नाउन पूछा गया था, तो नाउन, एडजेक्टिव, वर्ब, इनमें आपसे क्वेश्चन जरूर पूछता है कि इसकी वर्ब क्या होगी, इसका जीरेंड क्या होगा, ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, एंटीनोम पूछा गया है, इनिशिएट। इनिशिएट का मतलब क्या होता है? शुरुआत करना। क्या वो करना होता है? इनिशिएट का मतलब होता है शुरुआत करना। तो एंड का मतलब क्या हो जाता है? किसी चीज़ का अंत करना। तो आप लोगों से एंटीनोम पूछा गया था इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सिनोनिम पूछा गया है पनिश। पनिश का मतलब होता है सजा देना, और इसका सिनोनिम चलिए कौन बताएगा, कमेंट बॉक्स में आप लोग लिखिएगा, आपके लिए छोड़ता हूँ। ठीक है, एक क्वेश्चन पूछा गया था, करेक्टली स्पेल्ड से यहाँ पर क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में देखने को मिलते हैं। तो कमेटी जो शब्द होता है C O double M I double T double E, तो कमेटी का स्पेलिंग वर्ड सही करने के लिए आया था।
वाई ग्रुप के एग्जाम में एक डीवीएम की फुल फॉर्म पूछी गई थी, डीवीएम, तो ये होती है डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। क्या होती है? डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम डीवीएम की फुल फॉर्म होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भारत के वर्तमान विदेश मंत्री। देखिए कल ही तैंतालीस मंत्रियों का, परसों ही तैंतालीस मंत्री बदले गए हैं मंत्रिमंडल में, और आज से आपसे प्रश्न पूछ लिया। तो ये जो क्वेश्चन पूछा गया है उसके आधार पर आपका जो सही जवाब है वो है विदेश मंत्री एस एस जयशंकर। और भारत के पहले विदेश मंत्री कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। आपसे किसी न किसी शिफ्ट में ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, पूछ सकता है कि भारत के पहले विदेश मंत्री कौन थे। तो वर्तमान पूछ लिया, अब आपसे पहले पूछ सकता है। ओके, चलिए रेलवे मंत्री कौन है? तो रेलवे के मंत्री कौन है ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है इजराइल की मुद्रा क्या है, इस प्रकार का क्वेश्चन पूछे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्टिकल किस सेवनटीन किससे संबंधित है? आर्टिकल सेवन अनुच्छेद सत्रह किससे संबंधित है? तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन मैथ का था, x plus y x five x minus y दस आठ पाँच और छः के बराबर हैं, तो एक्स और वाई का मान क्या है? डिजिट चेंज हो सकती है सवाल के अंदर, सवाल का पैटर्न यही था। तो आप लोग देख सकते हैं x प्लस वाई बराबर कितना है दस और x माइनस एक्स बराबर कितना है आठ, तो x का मान आठ हो गया, x का मान आठ यहाँ पर रखेंगे तो ये y का मान कितना आएगा दो आएगा, कितना आएगा दो आएगा। तो x का मान हो गया आठ और y का मान कितना हो गया दो हो गया। चलिए मैं आपको यहाँ पर कलर चेंज करके देख लेता हूँ एक बार, ठीक है, ये तो आपको दिखेगा ये वाला कलर, हाँ ये अच्छा दिख रहा है, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है हाँ, ओलंपिक गेम 2020 कहाँ होंगे? देखिए ओलंपिक गेम जो 2020 थे इनको स्थगित कर दिया गया, अब ये 2021 में होंगे, यानी कि इस साल होंगे। और ये कहाँ होंगे? टोक्यो जापान में होंगे। कहाँ पर होंगे? टोक्यो जापान में होंगे 2020 के ओलंपिक गेम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्विन स्टार ऑफ अर्थ किसे कहते हैं? ट्विन स्टार ऑफ अर्थ किसे कहते हैं? तो इसे वीनस को कहते हैं ट्विन स्टार स्टार ऑफ अर्थ. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? जम्मू कश्मीर के वर्तमान उपराज्यपाल कौन हैं? जम्मू कश्मीर के वर्तमान उपराज्यपाल कौन है? तो ये हैं मनोज सिन्हा। कौन है? मनोज सिन्हा जम्मू कश्मीर के आ, जो वर्तमान उपराज्यपाल हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। और इनसे पहले कौन थे? तो इनसे पहले थे गिरीश चंद्र मुर्मू। कौन थे? गिरीश चंद्र मुर्मू। और इन गिरीश चंद्र मुर्मू को क्या बना दिया गया है? C A G, controller auditor general of India बना दिया गया है। एंड इनका जो आर्टिकल है वो 148 आर्टिकल के अंदर सीएजी आता है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। तो इससे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन आपको अगली शिफ्टों में देखने को मिल सकता है कल या परसों के एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है ढिंग एक्सप्रेस किसे कहा जाता है? ढिंग एक्सप्रेस कहते हैं हिमा दास को। किसको कहते हैं? हिमा दास को। हिमा दास को कहते हैं। अब आपसे पूछ सकता है हिमा दास कौन है? तो एक धाविका हैं, रनर हैं, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, आ, ये फिल इन the blank आया था, बहुत ज़्यादा आसान आया है इंग्लिश का, तो I am fond T. तो इसमें आपको फिल इन the blank में क्या बनना था, तो ऑफ आया होगा, एक ना कोई ना कोई ऑप्शन आया होगा आपका, तो उसके साथ फॉन्ड ऑफ आपके लिए भरने के लिए आया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। संवेग कैसी राशि है, सदिश है या अदिश। देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, सदिश राशियों से रिलेटेड और अदिश राशियों से रिलेटेड हमेशा क्वेश्चन एयरफोर्स बाई फिजिक्स के क्वेश्चन बनता है। तो यहाँ पर देखिए जिस शब्द के अंदर वह आ जाए वो होगा सदिश, और जिसके अंदर वह ना आए वो होगा अदिश। ये होती है ट्रिक। ये क्या है, ट्रिक। तो सदिश कैसी, संवेग क्या है, एक सदिश राशि है क्योंकि इसके अंदर वह शब्द आया है। वैसे सम, सदिश और अदिश में अंतर होता है। सदिश वो राशियाँ होती हैं जिनके अंदर आ, दिशा और परिमाण दोनों होते हैं, और अदिश वो राशियाँ होती हैं जिनके अंदर सिर्फ दिशा, जिनके अंदर सिर्फ परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है। तो ये ट्रिक से आप लोग याद कर लीजिएगा, मैंने कई बार बताया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताप बढ़ने पर प्रतिरोध पर क्या पड़ेगा, तो ताप बढ़ने पर प्रतिरोध क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अरे चलिए इसको घुमा लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ पर कितना अच्छे अच्छे क्वेश्चंस पूछे गए हैं आज के पेपर में। पेपर का लेवल बहुत अच्छा है, ठीक ठाक है। फ्यूटाइल का सिनोनिम पूछा गया था एक शिफ्ट के अंदर, तो फ्यूटाइल का मतलब क्या होता है, बेकार का, मतलब किसी भी काम का ना हो उसे बोलते हैं फ्यूटाइल, व्यर्थक बोलते हैं, व्यर्थक, निरर्थक बोल सकते हैं। तो फ्यूटाइल या बंजर भी इस इसके लिए यूज किया जाता है, बंजर शब्द का। तो यूजलेस या विन, व्यर्थ का या बिना उपयोग का क्या कहलाता है, फ्यूटाइल कहलाता है, सिनोनिम हो जाएगा। नेक्स्ट एंटीनोम पूछा गया था एम्बीजियस। एम्बीजियस का मतलब क्या होता है, अस्पष्ट। क्या होता है, अस्पष्ट होता है, अनक्लियर। तो इसका एंटीनोम पूछा गया था, तो अस्पष्ट का क्या हो जाएगा, क्लियर, सर्टेन या फिर श्योर हम यूज कर सकते हैं। कोई सा भी वर्ड इस आ, आपका एग्जाम में आपको देखने को मिला होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, W H O. W H O का मुख्यालय कहाँ पर है, तो ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय है जिनेवा। जिनेवा कहाँ पर है, तो ये है आपका स्विट्जरलैंड में। और डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक कौन है, इस समय वर्तमान अध्यक्ष कौन है, तो डॉक्टर टेड्रोस। कौन है, doctor Tedros W H O के महानिदेशक हैं, एक तरीके से मतलब अध्यक्ष हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना कब हुई थी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वैसे 1948 को इसकी स्थापना होती है। चलिए मैंने आपको बता ही दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है लोकसभा के प्रथम स्पीकर कौन थे। देखिए प्रथम से रिलेटेड क्वेश्चन बार बार आपके एग्जामिनेशन में आता है। तो लोकसभा के प्रथम स्पीकर थे जी बी मावलंकर, और मैंने आपको बताया था लोकसभा के प्रथम स्पीकर। और लोक पहले विदेश मंत्री कौन थे, तो ये थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, और ये ही प्रधानमंत्री बने थे, यही पहले विदेश मंत्री बने थे। और गृह मंत्री कौन बने थे, तो ये गृह मंत्री बने थे सरदार वल्लभ भाई पटेल आपके गृह मंत्री बने थे। आपसे पूछ सकता है वित्त मंत्री कौन बने थे, तो वित्त मंत्री बने थे षणमुखम सेट्टी। कौन बने थे, षणमुखम सेट्टी साहब आपके वित्त मंत्री बने थे, जिन्होंने पहला बजट प्रस्तुत किया था लोकसभा के अंदर। और आपसे पूछ सकता है बलदेव सिंह कौन थे, तो बलदेव सिंह थे पहले रक्षा मंत्री। कौन थे, पहले रक्षा मंत्री थे बलदेव सिंह। और शिक्षा मंत्री कौन थे? सर्वप्रथम पहले शिक्षा मंत्री स्वतंत्र भारत के, तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद पहले शिक्षा मंत्री थे। कौन थे? पहले शिक्षा मंत्री। तो गृह मंत्री हो गए सरदार वल्लभ भाई पटेल प्रथम गृह मंत्री, प्रथम विदेश मंत्री डॉक्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू, प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू एंड विदेश मंत्री थे षणमुखम शेट्टी साहब, और बलदेव बलदेव सिंह थे रक्षा मंत्री, और यही आपसे पूछ सकता है इनमें से, ठीक है। तो जी बी मावलंकर कौन थे? प्रथम स्पीकर थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक डिग्री लैटिट्यूड लेंथ का इन किलोमीटर, ये बाई ग्रुप में पूछा गया होगा आपसे, 111 किलोमीटर के बराबर होता है एक डिग्री लैटिट्यूड इन किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है फिजिक्स का, वर्षा की बूंदें गोलाकार क्यों होती हैं? तो इसका सही जवाब है पृष्ठ तनाव के कारण, सरफेस टेंशन के कारण वर्षा की बूंदें क्या होती हैं? गोलाकार होती हैं। तो टी बराबर फॉर्मूला क्या होता है, एफ अपॉन एल, यहाँ पर tension equal to force upon या एक तरीके से एल होता है, तो ये आपका फॉर्म होती है। चलिए आपसे इसकी यूनिट पूछ सकता है, तो आप लोग यूनिट बताइएगा, आप इसकी यूनिट क्या है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, best ODI player of the year का अवार्ड किसको मिला है? तो ये मिला था रोहित शर्मा को। किसको मिला था? Best ODI player of the year का अवार्ड। हाँ, ये 2020 का पूछा गया था आपसे, 2020 का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, वन हु कैन नॉट डाई, एक व्यक्ति जो कभी नहीं मर सकता। देखिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस भी आपके लिए आ गया है, तो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस में अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तो वन हु कैन नॉट डाई, एक व्यक्ति जो कभी नहीं मर सकता है, तो उसके लिए वर्ड यूज करते हैं immortal, I double M O R T L, यही वर्ड आपसे करेक्टली स्पेल्ड में भी पूछ लेता है। तो one who can not die, एक व्यक्ति जो कभी नहीं मर सकता, इमॉर्टल होता है, अमर जिसे हम कहते हैं ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जापान की मुद्रा क्या है? तो जापान की मुद्रा होती है येन। और आपसे पूछ सकता है जापान का पुराना नाम क्या था। चलिए जापान का पुराना नाम था ईदो। क्या था? ईदो। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है स्पेल चेक के लिए, यहाँ पर फिर वर्ड आता है endeavour, E N D E A V O U R. Endeavour का मतलब होता है एक तरीके से प्रयास करना। ये वर्ड आपका बिल्कुल सही था उसमें स्पेल चेक में। तो एंडिएवर का मतलब होता है प्रयास करना, ये क्वेश्चन पूछा गया था। एक क्वेश्चन आपका कंजक्शन से था, हार्डली पर एरर आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक्वायरमेंट का वर्ब क्या होगा। चलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा एक्वायरमेंट का वर्ब क्या होगा। कुछ क्वेश्चंस मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है group of flower is called, तो इसे क्या बोलते हैं, bouquet, B O U Q U E T. ये इस वर्ड को आपको करेक्टली स्पेल्ड में भी पूछ लेता है, तो आप लोग तैयार कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। ग्रुप ऑफ फ्लावर, जो फूलों का गुच्छा होता है उसे क्या बोलते हैं, बॉक्यूट, यानी कि गुलदस्ता। इसको क्या बोलते हैं हिंदी में, गुलदस्ता। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतने ही, यही क्वेश्चंस थे जो कि आपके एग्जामिनेशन में पूछे गए थे। और आपको क्या लगता है कि ये क्वेश्चन नहीं आया था, ये वाला क्वेश्चन आया था, और आपको जो क्वेश्चंस याद हैं उन्हें आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम उन क्वेश्चंस को भी डिस्कस कर लेंगे। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं और airforce XY group की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय Bharat, take care, bye bye, love you to all.